राजू पिश्टाज धन्यवाद अद्दक जी आपने बजट 2024-25 के आउसर पे मुझे बोलने का समय दिया मैं दार्जिलिंग की जनता का भी आबारी हूँ जिनोंने मुझे दूसरी बार उनकी आवाज इस सदन में बनने का मोका दिया और मैं बदाई देना चाहूंगा आदर्णिया प्रदानमंत्री मोधी जी को और वित्यमंत्री सितारमन जी को कि बजट में हर पहलू को ध्यान में रख करके बजट तयार किया गया और बजट में खास करके युवाओं की बात की है यूथ स्किलिंग की, एंप्लोइमेंट की और एग्रिकल्चर की, इंफरस्ट्रक्टर की जिसमें अर्बन डेबलोप्मेंट भी है, रूल डेबलोप्मेंट भी है, इनोवेशन की, मैनिफेक्चिरिंग की और वुमन लेड डेबलोप्मेंट पर जोर दिया गया है भारत यूवाथ निस है, और आज के हमारे यूवाथ कल का भारत है, और यूवाथ के रोजगार और स्किलिंग के लिए भारत सरकार दो लाख करोड रुपे खर्च करेगी और पांच साल में चार करोड दस लाख यूवाथ का इसमें लक्ष रखा है और भारत के टोप 500 फोर्चुन कंपनी में उनको एक साल का ट्रेनिंग भी मिलेगा और उसमें स्टाइफिन के नाते 5000 रुपय प्रतिमा भी मिलेगा और जिन युवाओं को पहली बार नोकरी मिलेगी उसको 15,000 रुपय तक भारत सरकार एक बार डायरेक उसको एक मेने की तनखा देने का काम भी करेगी इतना ही नहीं हायर एजुकेशन के लिए 10 लाख रुपय तक का लोन भी मिलेगा और जिसका करीब 3 परसन करीब 40 परसन हो जाता है ब्याज का 3 परसन ब्याज जो है भारत सरकार भरेगी इंफरस्ट्रक्शर पर जोड़ दिया गया है जिसके लिए 11 लाख करोड से जादा रुपय का अवंटन किया गया है और रूरर इंफरस्ट्रक्शर फंड के लिए 2.66 लाख करोड रुपया का इसमें प्रावधान किया गया है प्रदानमंत्री आवाश योजना के अंतरगद 3 करोड नए घर बनेंगे और प्रदानमंत्री आवाश योजना अर्बन के अंतरगद 1 करोड घर बनेंगे और जिसके लिए जो है 10 लाग करोड का खर्च बारेश सरकार करेगी PM जन्मन योजना के तहट 24,104 करोड उपया का जन्जाती विकास के लिए खर्च रखा गया है और मैं बदाई देना चाहूंगा प्रदान मिंत्री जी को पहली बार चाय बगान की बात इस बजेट में पेस हुई है और नौर्ट बंगाल और आसाम के चाय बगान में काम करने वाले स्रमीक जिसमें ज़्यादा तर महिला है रहती उनकी बच्चों की एडुकेशन और उनकी जो है देखरे के लिए एक हजार करोड उपय का जो है आवंटन बजेट में हुआ है मैं नौर्ट बंगाल और आसाम की जनता की और से प्रदान मुंतर जी को बदाई देना चाहूंगा सर मैं बात अभी बंगाल की करता हूं आजादी के समय बंगाल बेस्ट बंगाल था जिसको आज टी-मसी ने सबसे वर्स्ट बंगाल बनाया है कोई बाप चिलाते रहो आप मैं आकड़े आता हूं मैं आकड़े सब्सक्राइब बजट बजट में बोल रहा हूं सर और जो काम इस्ट इंडिया कंपनी करती थी आज टी-मसी पश्चिम बंगाल के साथ वही ब्यवार कर रही है अनेक योजना है जिसमें मंद्रेगा हो स्वच्छ भारत हो प्रदार मंत्री गराम सड़क योजना हो आवाज योजना हो राइडियेफ का फंड हो मुफ्त राशन हो बोडर एरिया का डेवलोप्मेंट फंड हो हर जगा घोटाला है यहां तक की सिक्षा को भी इनों नहीं चोड़ा और ओलंपिक चल रहा है मैं यह कहना चाहूंगा अगर आज जो है करप्शन के उपर में ओलंपिक में कॉम्पिटिशन होता तो टीम सी को गोल मेडल मिलता और इज ओफ दूइंग की हम बात करते हैं लेकिन इज ओफ दूइंग करप्शन में टीम सी नंबर वन है पश्चिम बंगाल को साथ लाक करोड का करजा यह टीम सी की दे ने 35 साल सी पीएम पश्चिम बंगाल में साशन में थी एक लाक नबबे हजार करोड का करजा था आज वो बढ़के सातला करोड हो गया मैंने प्लिम सी से एक रुपे नहीं लिया मेरे उपर सत्तर हजार रुपे का जो है करजा इनों ने डाला है और पश्चिम बंगाल की आप देखी है मंतली पर कभीटा पर केपिटा कंजम्शन नौर्थ इस के आठों स्टेट से भी कमें इनको शरम आनी चाहिए आजादी के समय पश्चिम बंगाल का मेनुफेक्चिरिंग 30% कंट्रिबूट करता था जो आज 3% से कम रह गया है ये भी इनी की देन है और ये कहते है कि केंद्र जो इनको पैसा नहीं देता सर मैं डाटा के साथ कहना चाहता हूं प्रदानमंत्री आवाच योजना प्रदानमंत्री गराम सड़क योजना और मन्दरेगा की आखडा आपके सामने रखना चाहूंगा सर बड़ा मेजिक नंबर है आधार लिंक होने से पहले मंद्रेगा के 3 करोड 88 लाक 3.88 करोड आधार लिंक होने से पहले मंद्रेगा के काट थे और जैसे आधार लिंक हो गया ये रह गये 2 करोड यानि 1 करोड 35 लाक फरजी काट बंगला देशी नागरिकों के बने थे और इतना ही नहीं 24 परगना जिले में 38 लाक मंद्रेगा के काट थे आधार लिंक होते ही 15 लाक बिलुप्त हो गये इसी तरह मुशिराबाद में 33 लाक मंद्रेगा के काट थे जिसमें 13 लाक आधार लिंक करते ही गायब हो गया हकिकत यह है चाहे चीटफण गोटाला हो टीचर गोटाला हो पीडियेश गोटाला हो जोईला घटाला हो मंद्रेगा आवाश योशना हर गर जल अमरूद गाय की तसकरी सब में TMC इनवोल्ड है या च्छी मुख्यमंत्री का प्रेंटिंग का भी गोटाला हो गया TMC के सासन में और मैं इनके एक नेता को सुन रहा था, उन्होंने नोड बंगाल की बात की, मैं वो भी आपके समख्ष रखना चाहूंगा, सर नोड बंगाल में आठ डिस्तिक है, जिसकी आबादी करीब करीब 3 करोड है, हम रिशोर्च के अंदर में भी रीच है, और सबसे बड़ा रिविन इतना कुछ होते हुए भी, हमारा कंट्रुबीट होते हुए भी, पश्चिम बंगाल का सालाना बजेट है 3.88 लाग करोड उपया, लेकिन नोड बंगाल डेवलोपेंट बोड को मिलता है 860 करोड उपया, साहित दीदी को पता भी नहीं होगा, जो पूरे बजेट का 0.002 प अभीमानी है, हम अपने पेरों पे खड़ा होना चाहते हैं, नमस्ते दीदी, इतना ही नहीं, इन्होंने का बजेट में पश्चिम बंगाल को कुछ नहीं मिला, मैं कुछ आंकडे आपके समक्ष लेके आया हूँ, बजेट में 93,000 करोड उपया स्रिप पश्चिम बंगाल को लेकर के, अमरिशाच से लेकर के कलकता तक इंडस्ट्रियल कोरिडोर बनेगा, जिसमें पश्चिम बंगाल के युवाओं को रोजगार के नए आउसर मिलेंगे, अर्बन हाउजिंग एक करोड बनेगा, जिसमें कलकता, दुरगापूर, आसंचोल, सिलिगुडी, जैसे सहर को इसका लाब मिलेगा, दो करोड आवाश योजना बनेगी, इतना इने रेलवे के लिए, रेलवे की तरफ से 14,000 करोड रुपे आवंटन हुआ है, और अल्रेडी 60,000 करोड के रेलवे के काम पश्चिम बंगाल में चल रहे हैं, सो नए अमरूत स्टेशन बनेगे, जिसमें सिली गुडी और जल्पाई गुडी भी है, अब मैं तिष्टा फ्लट की बात करता हूँ, इनके एक नेता ने कहा था, तिष्टा फ्लट में सिक्कीम को पैसा मिला, पश्चिम बंगाल को कुछ नहीं मिला, हकिकत यह है, जैसे ही फ्लट हुआ अक्टूबर 2023 को, सिक्कीम ने है, बित्यमंत्र दिको बधाई देना चाहूंगा, 11,500 करोड का जो है, आवंटन किया है, जिसमें बंगाल को 1200 करोड उपे मिलेगा, अब आपके माद्यम से मेरा बंगाल सरकार से निवेदन है, तिस्टा फ्लट पीडीत को यह पैसा मिले, सर मैं आपनी कुछ छेत्र के दो- दो-लन हुआ, उसके माद्यम से दारजिलिंग गोर्खा हिल काउंसिल बना, 2007-11 में गोर्खा लेन टेरिटरियल एड्मिस्टेशन बना, जो सेमी अट्रोनमस बोडी थी, उसको पश्चिम बंगाल ने चलने नहीं दिया, और हमारे चेत्र में आए दिन बहुत तेजी के साथ डेमोग्राफी चेंज हो रही है, हमारा बहुत ही सेंसिटिव इलाका है, जिसमें बंगलादेश, नेपाल, भूटान और बगल में चायना भी लगता है, और भोट बेंग के कारण बंगलादेशी और रोइंग गैस आए दिन चाय बगान में अपना घर बना रहे हैं, मैं आ इतर का स्थाई समादान और वो भी भारत के संविधान के अंतरगत हो, जिसमें TMC का कोई हस्तचप उसमें ना हो, इतना ही नहीं, गोर्खा समूदाय में 11 जन जाती हैं, जो आजादी के समय 51 के सेंसेज तक जो अल्रेडी ये हिल ट्राइब के नाथे जाने जाती थी, जिसम सुन्वार, थामी, याखा यानि देवान और धिमाल, ये 31, 41, 51 के संसेज में भी ये जन जाती थे, मैं सरकार से निवेदर कता हूँ, सर बस दो मिनिट, इनको जन जाती का दर्ज जल्दी मिले, सर इसका एक बड़ा कारण भी है, जो भारतिय गोर्खा है, उसको नेपाली का का जाता है, नेपाल के सिटीजन का जाता है, इस से हमको भौत पीड़ा है, तकलीफे आए दिन हमारे जवान भारत मा की सेवा करते हैं, सरत में बलिदान होते हैं, और मैं आपके माद्यम से चाहता हूँ, ये जन जाती का दर्ज जल से जल मिले, तीस्तरा बार भीरित को उन का डिकार मिले, आपने